पहला का आंसर ए होगा, दूसरा का आंसर बी होगा, तीसरा का आंसर सी होगा, चौथा का आंसर डी होगा। विद्यार्थी आप लोग ऐसे ही नहीं पढ़ते हैं, लेकिन ऐसे पढ़े से काम नहीं चलेगा, ऐसे पढ़ने से काम नहीं चलेगा विद्यार्थी, ठीक है। ऐसे पढ़ोगे क्वेश्चन परीक्षा में दूसरा उलट पलट के दे देगा तब, या फिर दिमाग बढ़ ही नहीं पाएगा, तो क्या फायदा ऐसे पढ़ने से, ठीक ना। तो इस वीडियो को देखो अंत तक विद्यार्थी, और टोटल आपको पता चलेगा कि इस मॉडल सेट को पढ़ने के बाद आपका परीक्षा में क्वेश्चन पूछेगा या मेरा जो मॉडल सेट पाँच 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 सेट का बनाया गया उसको आप कैसे आसानी से सॉल्व कर लोगे विद्यार्थी, इसको देखने के बाद पता चलेगा, ठीक ना। तो चलिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ इसी प्रकार का हर सब्जेक्ट का आप रीजन के साथ एक क्वेश्चन में पांच पांच क्वेश्चन कैसे पैदा किया जा सकता है विद्यार्थी, ठीक है, आप उसको देखने के लिए मेरे साथ बने रहिए। तो चलिए विद्यार्थी, मारते हैं क्वेश्चन नंबर एक पर नजर। क्या कहता है क्वेश्चन नंबर एक, देखिएगा यहाँ पर। तो क्वेश्चन नंबर एक आपको मालूम है, सबको मैं बताया था विद्यार्थी, मैं ऑफलाइन क्लास में भी मैं बता चुका हूं कि सवाल नंबर एक से लेकर के विद्यार्थी पाँच तक आपका पैसेज रहेगा, एक से लेकर के पाँच तक विद्यार्थी आपका पैसेज रहेगा, और छः से लेकर के विद्यार्थी आपको दस तक, ठीक है, आपको राइटिंग स्किल्स रहेगा। छः से लेकर के दस तक क्या रहेगा, राइटिंग स्किल। टोटल मैं ऑफलाइन क्लास में मैं विद्यार्थी आपको बता चुका हूं, लेकिन यहाँ पर विद्यार्थी आप सिर्फ ये मारते हैं पहला के, देखिए तो यहाँ सही, आप लोग भागिए मत, भागिए मत, ठीक है, इतना देख लीजिए तो थोड़ा सा देख लीजिए, थोड़ा सा समझ लीजिए विद्यार्थी। तो मैं आपको बता दूं, ये जो हमारी जो पैसेज लिखी गई विद्यार्थी हातिम ताई के बारे में लिखा गया, ठीक है, सीरियल से काट करके हातिम ताई के बारे में बताया गया है। तो हातिम ताई एक विद्यार्थी कैसा व्यक्ति थे, मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहा हूँ। हातिम ताई विद्यार्थी एक जेनरोसिटी, मतलब हातिम ताई एक जेनरोसिटी मतलब होता है उदारवादी, ठीक है, उदारवादी मतलब जो दानी जिसको कहते हैं आप लोग, अच्छी, और क्या थे साथ में चिवैलरिक भी थे ना, और मतलब जो बहुत ज़्यादा दान करने वाले हुए थे वैसा, मतलब वैसा व्यक्ति थे, ठीक है। कौन, हातिम ताई ना, याद रखिएगा। और हातिम ताई विद्यार्थी ये कहाँ के थे, तो अफ्रीका महाद्वीप के ये हैं, और वहीं का एक कहानी है विद्यार्थी, उसी के बारे में बताया बताया गया। तो इसकी जो लीजेंड्स हैं, इसकी जो लीजेंड्स है, लीजेंड मैंने पौराणिक कथाएं होती हैं, ठीक है, गाथा जो होती है विद्यार्थी पूरा अरब में, अरब में प्रसिद्ध है, पूरा अरब में प्रसिद्ध है ना, याद रखिएगा, ठीक है, पूरा अरब में प्रसिद्ध है इसकी गाथाएं, ठीक है ना। और कह रहा है कि इसके जो ग्रेट ग्रैंडफादर है, ये वाला पॉइंट को आपको याद रखना विद्यार्थी, उसके जो ग्रेट ग्रैंडफादर है उसने इस्टेब्लिश्ड किया था, मतलब स्थापित किया था का का एक शांत, एक शांति और प्रोस्परस किंगडम का उसने स्थापित किया था। आफ्टर डिफीटिंग माने हराने के बाद किसको, तैरात तैरांत किंग ना, तैरांत किंग को हराने के बाद एक तैरांत किंग था जो यमन का था, यमन के तैरांत किंग को हरा करके विद्यार्थी उसने क्या किया था, एक शांतिपूर्ण वाला क्या किया था, एक राज्य को स्थापित किया था। याद रखिएगा तैरांत के, तो तैरांत के किंग को, जो यमन के तैरांत किंग थे उसको किसने हराया था, तो हातिम ताई के ग्रेट ग्रैंडफादर मतलब परदादा, क्या परदादा ने, परदादा को हरा, परदादा ने हराया था ना, और तब जाकर के वहां का वो राजा बना था, ठीक है ना। किस कौन, मतलब ग्रेट ग्रैंडफादर, ठीक है ना। अब सुनिएगा, अब कह रहा है कि हातिम ताई का जो जन्म हुआ था, हातिम ताई का जन्म हुआ था उसी समय उसने जेनरोसिटी को दिखा दिया था, मैंने उदारवादी को दिखा दिया था। जैसे ही वो जामल था विद्यार्थी तैसे ही वो दिखा दिया था कि हम कितने उदारवादी हैं, उस चीज़ को बता दिया था। कैसे? तो जब उसको लोग खिला रहे थे तो उसने क्या कर लिया, भोजन को खाने से इनकार कर दिया ना। देखिए यहाँ लिखा है कि जैसे ही हिम माने जैसे ही उसको खिला रहे थे उसने रिफ्यूज कर दिया, इनकार कर दिया भोजन लेने से। और तब विद्यार्थी वहाँ के लोग जो उसके दादा परदादा जितने भी थे सबने क्या किया, एक एस्ट्रोलॉजर को बुलाया ताकि भविष्यवाणी करके ये बता सके कि आखिर ये बच्चा क्यों नहीं खा रहा है। तो देखिए एक एस्ट्रोलॉजर आया विद्यार्थी, फेमस एस्ट्रोलॉजर को बुलाया गया उसकी बर्थ चार्ट को क्या करने के लिए, अध्ययन करने के लिए। तो ये भी आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि बर्थ चार्ट को अध्ययन करने के लिए किसको बुलाया गया, तो एक फेमस एस्ट्रोलॉजर को बुलाया गया था, क्योंकि वो खाना नहीं खा रहा था इसके चलते। और जब एस्ट्रोलॉजर्स लोग बहुत ज़्यादा आए, माने एस्ट्रोलॉजर आए, तो उन्होंने घोषित किया कि अगर हातिम था, हातिम ताई जो है से ये देख लीजिए यहाँ पर घोषित कर दिया कि हातिम जो है से बड़ा होकर वो क्या बनेगा, बहुत ज़्यादा उदारवादी आदमी बनेगा और वो लोगों को सेवा करेगा, मानव जाति को वो सेवा करेगा, वो भोजन अकेले नहीं खाएगा, वो जब भी खाएगा तो किसी के साथ में खाएगा। और अगर कोई भी करा कि someone near him is hungry, अगर कोई उसके नज़दीक भूखा होगा तो वो, वो भूखा नहीं रहेगा, ठीक है, अकेले खाना नहीं खाएगा। अगर और अति ज्योतिषी लोग कहते हैं कि यदि आप इन्हें खाना खिलाना चाहते हैं तो सबसे पहले विद्यार्थी क्या करिए कि इनके नज़दीक वाले को खाना खिलाइए, उनकी मन उनको जो ज्योतिषी लोग ऐसे कहते हैं, ठीक ना, याद रखिएगा। अब उस जब ये हातिम ताई का फादर, इसको देखिएगा यहाँ पर क्या करा ऐसे, ठीक है, हातिम ताई के जब फादर जब इस बात को सुने तो वो क्या किए कि पूरे जितने भी बच्चे जन्म लिए थे उस समय सबको उन्होंने क्या किया, उसको टेक माने चार्ज में अपने अथी में ले लिया, ठीक है ना, आप उसको कह सकते हैं अपने चार्ज में ले लिया। उसके बाद they were brought in the court and fed by the same nurse who was kept for Hatim, ठीक है, और उन, उनको जो है से उन्हीं के द्वारा क्या किया गया, खाना खिलाया गया, जो नर्स जो क्या किया था, जिस नर्स के द्वारा उनको क्या किया गया था, मतलब सेवा किया गया था, ठीक है ना, मैंने जन्म मैंने क्या उसको जन्म लेने लेते समय जो सेवा करता है उसके द्वारा ही खाना सबको खिलाया गया। उसके बाद देखिए हातिम ताई का बोले खुश हो गए, तो बताया था ना कि जखनी वो पैदा हुआ था तखनी ये क्या किया था, अपनी जेनरोसिटी उसी समय दिखा दिया था, ठीक है ना। तो आपको यहाँ पर स्टेप सबसे बड़ी बात है कि, कि किसने तारांत किंग को हराया, तो ग्रेट ग्रैंड फादर ने हराया, ठीक है। तो अब यमन का राजा किसको बना दिया गया, तो किसको बना दिया गया था, हातिम ताई को बना दिया गया था। अच्छा, उसकी भविष्यवाणी, उसकी बर्थ चार्ट को देखने के लिए कौन आए थे, तो एस्ट्रोलॉजर लोग आए थे, ठीक है, याद रखिएगा, पूरी बात आपको बताई गई थी विद्यार्थी। तो चलिए अब मारते विद्यार्थी क्वेश्चन पर नजर। कहता है कि देखिए यहाँ पर क्या करा, क्वेश्चन को मारिए नजर, क्या करा कि who defeated the Tarant king of Yemen, Yemen के तारांत किंग को किसने हराया था विद्यार्थी, तो क्या हराया था बताइए, यमन के तारांत किंग को किसने हराया था? तो आपको बताया था विद्यार्थी ग्रेट ग्रैंड फादर ने हराया था। तो हातिम ताई का great grand father, option C आपका बिल्कुल सही जवाब है। उसके बाद विद्यार्थी कह रहा Hatim Tai was the king of, Hatim Hatim Tai कहाँ का राजा था? तो यमन का। चूंकि आपको बताया था, बताया था तारांत किंग को हराने के बाद वो उसके दादा राजा बने, फिर उसको राजा बना बनाया गया था, ठीक है ना। तो चलिए विद्यार्थी अब मारते नजर अगला पर, कहता है कि what happened, क्या क्या हुआ after Hatim Tai was born, Hatim Tai को जन्म होने के बाद क्या हुआ? तो उसने भोजन लेने से इनकार कर दिया था। ज्योतिषी ने बताया था कि इसको यदि खुश करना चाहते हैं तो पहले इनके नियर जो नियर नियरेस्ट हैं उनको आप क्या करिए, खाना खिलाइए। चलिए उसके बाद विद्यार्थी यहाँ पर आप देखिए क्या कर रहा है कि who were called, है ना, यहाँ देखिए who were called to study, अध्ययन करने के लिए किसे बुलाया गया? बर्थ चार्ट को ऑफ हातिम, हातिम के बर्थ चार्ट को किस हाथी अध्ययन करने के लिए किसे बुलाया गया? तो बाबू डॉक्टर लोग थोड़ी आएगा, मिनिस्टर आएगा, नर्स आएगा, नर्स तो नर्स लोग अध्ययन करेगा, एस्ट्रोलॉजर नहीं आएगा। सिंपल सी बात है, आपको बताया भी थे कि एस्ट्रोलॉजर्स लोग आएंगे तो उन्हीं लोग ने बताया था कि इसको खुश करना चाहते हैं तो पहले नियरेस्ट लोग को खाना खिलाइए। चलिए विद्यार्थी उसके बाद आपको बता रहे क्वेश्चन नंबर पाँच, ठीक है, क्वेश्चन नंबर पाँच में देखिए क्या कर रहा है इसे। तो क्वेश्चन नंबर पाँच में कह रहा है कि who took the charge of all children born, किसने सभी बच्चों का क्या करे चार्ज ले लिया, ठीक है, उसी दिन एज हातिम, हातिम के रूप में, ठीक है। तो बताए थे हातिम ताई के फादर ने ले लिया था सभी बच्चों को ना, जब हातिम जब एस्ट्रोलॉजर ने कहा था कि अगर इसको खुश करना चाहते हैं तो सभी को खाना खिलाइए, ठीक है। चलिए विद्यार्थी उसके बाद आपको मारते हैं नजर किस पर, छठा से, छठा से भैया, छठा से ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले विद्यार्थी आपको जानना होगा कि नोट मेकिंग क्या होता है इसे, ठीक ना, नोट मेकिंग क्या होता है तो मैं आपको बता रहा हूँ, एक मिनट देखिएगा। यहाँ पर नोट मेकिंग में जो हम लोग पॉइंट बनाते हैं विद्यार्थी, पॉइंट, ठीक है, उसी को जैसे वन पॉइंट वन करते हैं, वन पॉइंट टू करते हैं, वन पॉइंट थ्री करते हैं, तो उसी को विद्यार्थी यहाँ पर जैसे मान लीजिए कि आपको हातिम ताई के बारे में लिखा गया तो हातिम ऐसे लिख देते हैं यहाँ पर, ठीक है, और इसका कहाँ पर जन्म हुआ था, तो टोटल बात मैंने मेन मेन पॉइंट्स को उठा देना, उठाना ही नोट, नोट मेकिंग कहलाता है, जिसको हम लोग टाइटल, सबसे पहले टाइटल देते हैं, यहाँ पर टाइटल होता है, उसके बाद यहाँ पर पॉइंट बनाते हैं ना, तो ये सेकेंड ईयर में होता है विद्यार्थी। इसको हम लोग विद्यार्थी जो पॉइंट वाइज से करते हैं, ठीक है, और यहाँ पर जो बनाते हैं आप इसको जो पॉइंट के रूप में होता है इसको एब्रीविएशन का कहा जाता है, एब्रीविएशन कहा जाता है विद्यार्थी। तो नोट मेकिंग में विद्यार्थी आप एब्रीविएशन का आसानी से प्रयोग कर सकते हैं। और यहाँ जो पॉइंट बनाते हैं विद्यार्थी, पॉइंट बनाते हैं जैसे one point one point two, one point three, इसको कभी सेंटेंस के रूप में नहीं लिखा जाता है, याद रखिएगा, कभी भी इसको सेंटेंस के रूप में नहीं लिखा जाता है ना। तो यहाँ से बहुत सारा क्वेश्चन पूछेगा, बताइए आपसे अगर पूछ देगा कि क्या नोट मेकिंग में टाइटल होता है, तो टाइटल होता है। क्या नोट मेकिंग में आप बताइए पॉइंट्स होता है, तो पॉइंट्स होता है। क्या नोट मेकिंग में एब्रीविएशन होता है, तो एब्रीविएशन को हम फ्रीली यूज कर सकते हैं। क्या नोट मेकिंग में सेंटेंस होता है विद्यार्थी, तो सेंटेंस नहीं होता है। तो आपसे ये क्वेश्चन पूछेगा विद्यार्थी कि नोट मेकिंग में इन करा कि in note making we avoid, note making में हम लोग को बचना चाहिए, किस चीज़ से बचना चाहिए, we should avoid, हम लोग को बचना चाहिए, तो क्या चीज़ से, आपको सेंटेंस से बचना चाहिए। तो अभी यहाँ क्वेश्चन नंबर छः पर नंबर मारिए नजर क्या कहता है, abbreviation are freely used in, abbreviation का प्रयोग फ्रीली आज़ादी से आप कर सकते हैं। तो नोटिस राइटिंग में, लेटर राइटिंग में कि नोट मेकिंग में, तो एब्रीविएशन का प्रयोग सिर्फ नोट मेकिंग में होता है विद्यार्थी। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही जवाब होगा, मैं आपको बताया था। चलिए विद्यार्थी अब, अब हम आपको नोट मेकिंग जब आप ट्वेल्थ में से जब आपके इसका एग्जाम दीजिएगा तो उसी का सेमरी लिखना रहता है, सेमरी, ठीक है। एक का जैसे हातिम ताई के बारे में भी पढ़े तो उसी को शॉर्ट में अपने भाषा में अपने आइडिया का प्रयोग करके, ठीक है, अपने शब्दों का प्रयोग करके, अपने आइडिया का प्रयोग करके और कहानी से शॉर्टर, ठीक है, कहानी से छोटा आप प्रयोग करके क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं विद्यार्थी। लेकिन एग्जैक्ट जो वही सेम टू सेम वर्ड्स है उसी को उठाना नहीं रहता, उसको आपको अपने आइडिया में अपने विचार से लिखना रहता है, ठीक है। जब आप ऑफलाइन क्लास करोगे तो विद्यार्थी टोटल किसी भी हिंदी स्टोरी को इंग्लिश और इंग्लिश स्टोरी को हिंदी करना बता दिया जाता है, ठीक है। लेकिन आप लोग इंग्लिश अलवा जलवा के पास पढ़ लेते हो और एक दो सवाल भी कुछ पूछा जाता है तो कुछ बताते नहीं हो, ठीक है। तो बाबू कहाँ से होगा, ठीक ना। तो चलिए विद्यार्थी अभी आपको बताया थे एग्जैक्ट वर्ड नहीं होना चाहिए विद्यार्थी, ठीक ना। तो चलिए इसमें जहाँ भी एग्जैक्ट वाला होगा वो नहीं होगा विद्यार्थी, ठीक है। तो अभी मैं बताया था कि अपने वर्ड्स का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है, अपने आइडियाज़ का प्रयोग, मेन आइडियाज़ का प्रयोग कर सकते हैं, आप टेक्स्ट से जो मूल पार्ट है उसे छोटा लिख सकते हैं, लेकिन एग्जैक्ट वाला का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। तो नॉट किसका प्रयोग नहीं किया जाता, तो ऑप्शन आपका बी सही जवाब होगा, ठीक है। अब देखिएगा विद्यार्थी यहाँ क्या करा कि what is the written at the beginning of the article, article के शुरुआत में क्या लिखा जाता है। तो जब आर्टिकल हम लोग पढ़ते हैं विद्यार्थी तो सबसे पहले लेख लिखे ना, गैया पर लेख, है ना, कैसे लिखते थे, गाय छाप के यहाँ पर लेख लिख देते थे, वैसे नहीं है विद्यार्थी, ठीक है ना। अब यहाँ पर आप लेख लिखते थे तो सबसे पहले विद्यार्थी आपका हेडिंग होता था, क्या होता था, हेडिंग ना। हम्म, तो अभी हम थोड़ा सा पानी पी रहे थे, उसके बाद आए देखिए सबसे पहले हेडिंग होता है जिसको टाइटल कहते हैं विद्यार्थी, ठीक है। तो आपको याद रखिएगा आर्टिकल में जो होता है, आर्टिकल में सबसे पहले हेडिंग होता है, फिर मेन बॉडी होता है, इसमें राइटर्स नेम वगैरह कहीं कुछ नहीं होता है। आर्टिकल में सब चीज़ कर सकते हैं। अच्छा, आर्टिकल को आपको हर जगह मैगजीन वगैरह में हर जगह देखने को मिल जाएगा, लेकिन लॉ बुक जो होता है, आप समझ रहे होंगे सर, जो अनुच्छेद पढ़ते हैं हम लोग, अनुच्छेद पढ़ते हैं, ठीक है, धारा जो पढ़ते हैं, क्या वो आर्टिकल होता है? अरे बाबू वो आर्टिकल दूसरा होता है, वो अनुच्छेद दूसरा होता है, मैंने लॉ बुक में आर्टिकल नहीं होता है ना, वो दूसरा अनुच्छेद होता है, ठीक है, या दूसरा आर्टिकल होता है वो। तो याद रखिएगा किसी भी लॉ बुक में, कानून वाला किताब में जो होता है विद्यार्थी, आपका आर्टिकल नहीं होता है, आर्टिकल का मतलब वो नहीं होता है, ठीक ना, याद रखिएगा। तो चलिए विद्यार्थी अब आपको मारते हैं नजर आठवां से क्या कहता है। देखिए आठवां में करा कि what is written at the beginning of an article, करा है कि, कि एक आर्टिकल के बिगिनिंग में, शुरुआत में विद्यार्थी क्या लिखा जाता है, आपसे क्वेश्चन ये पूछ रहा है। जब आ, शुरू होता है तो क्या लिखा जाता है, तो आपको मालूम है विद्यार्थी शुरू शुरू टाइटल होना चाहिए, ठीक है। करा कि आर्टिकल not meant for, जो आर्टिकल हम लोग लिखते हैं उसका मतलब नहीं होता है, कौन चीज, लॉ बुक्स नहीं होता, वो लॉ बुक वाला नहीं है ना, वो दूसरा चीज होता है, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है।
चलिए अब मारते हैं नजर 10 पर विद्यार्थी, 10 पर, 10 पर भैया देखिएगा लेटर से जितना क्वेश्चन पूछेगा सब बता देगा। लेटर विद्यार्थी याद कीजिए, याद कर जहिना पढ़ाए थे, लेटर दो प्रकार के विद्यार्थी, एक था फॉर्मल और एक था कौन सी इनफॉर्मल था ना जी, इनफॉर्मल, ठीक है। अच्छा, इनफॉर्मल हमेशा अपने रिलेटिव्स के पास लिखा जाता है, किसके पास? रिलेटिव्स के पास इनफॉर्मल लिखा जाता है विद्यार्थी, आपको पढ़े होंगे। या इनफॉर्मल लेटर को विद्यार्थी हम लोग एक और नाम से जानते हैं जिसको हम लोग पर्सनल लेटर कहते हैं। बोलिए इनफॉर्मल को क्या बोलते हैं? इनफॉर्मल को विद्यार्थी पर्सनल लेटर के नाम से भी जानते हैं। तो हमारा क्वेश्चन बने बने कर रहा है विद्यार्थी, हम सब पूछेंगे जैसे लेटर कितने प्रकार के, दो प्रकार के। इनफॉर्मल लेटर is called तो पर्सनल लेटर, ठीक है। आपसे याद रखिएगा सब क्वेश्चन आपसे पूछेगा ना विद्यार्थी, ठीक है ना। चलिए चलिए आपसे क्वेश्चन ये भी पूछ देगा, देखिए और हम आपको बता दे रहे हैं पहले, उसके बाद हम आपको बताएंगे। लेटर में विद्यार्थी कभी भी टाइटल नहीं होता, लेटर में कभी भी टाइटल नहीं होता। कोई भी लेटर होता है विद्यार्थी, लेटर चाहे फॉर्मल हो चाहे इनफॉर्मल हो, सबसे पहले विद्यार्थी सेंडर्स एड्रेस, सेंडर का मतलब भेजना और सेंडर्स माने भेजने, सेंड माने भेजना, सेंडर माने भेजने वाला, सेंडर्स एड्रेस से स्टार्ट होता है। सबसे पहले भेजने वाला का पता होना चाहिए विद्यार्थी, सेंडर्स एड्रेस होना चाहिए। उसके बाद विद्यार्थी आपका डेट होता है, एक लाइन छोड़ते फिर डेट होता है, फिर सॉल्यूटेशन होता है, माने एड्रेसिंग ऑफ रीडर होता है, ठीक है। उसके बाद विद्यार्थी हम लोग आगे बढ़ते हैं, सब्जेक्ट और मेन बॉडी इस तरह से देख करके विद्यार्थी, ठीक ना। तो चलिए टोटल जब पढ़ाएंगे विद्यार्थी बोर्ड पर हम आपको समझा देंगे। सात बज करके तीस मिनट में लाइव क्लास चलता है, आप लाइव में भी ज्वाइन हो सकते हैं विद्यार्थी, ठीक है ना। तो कह रहा है कि आखिर आ, लेटर से क्वेश्चन पूछा है विद्यार्थी, तो यहाँ पर क्वेश्चन बता दीजिएगा बहुत सारा। अब एक लास्ट में विद्यार्थी क्लोज कंप्लीमेंट्री होता है, तो क्लोज कंप्लीमेंट्री जो होता है विद्यार्थी याद रखिएगा, थोड़ा सा बता दे रहे हैं इसको भी। क्लोज कंप्लीमेंट्री अगर इनफॉर्मल होगा, लेटर अगर इनफॉर्मल हो तो उसमें योर्स होगा, योर्स और लविंग होगा विद्यार्थी, लविंग ना, लविंग। लेकिन अगर लेटर फॉर्मल हो विद्यार्थी, फॉर्मल हो लेटर, तो उसमें योर्स तो होगा लेकिन योर्स के साथ ओबीडियंटली हो सकता है, ट्रूली हो सकता है, फेथफुली हो सकता है। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछेगा विद्यार्थी, याद रखिएगा, ठीक ना। तो चलिए सवाल नंबर ये 10 पर विद्यार्थी मारते नजर, क्या कहता है? कहता है 10 में which of the following is not a component of letter to editor. Letter to editor में कौन सा कंपोनेंट नहीं होता है? तो बताया था लेटर में टाइटल नहीं होता है विद्यार्थी। बोलिए how many types of letter, comment करिए, कमेंट करिए जाके कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो 2 होता है विद्यार्थी। बोलिए informal letter is called, comment करिए विद्यार्थी, कमेंट करिए जा करके, ठीक है। तो उसका होता है पर्सनल लेटर। आपसे पूछेगा विद्यार्थी, यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा क्या क्या पूछेगा से, close complimentary in informal letter, तो योर्स लविंग होता है विद्यार्थी, yours loving. Compli close complimentary should be informal letter, तो योर्स ट्रूली, योर्स फेथफुली, ये सब होगा विद्यार्थी। तो चलिए इस तरह से हम आपको 10 लेटर से कितने क्वेश्चन पूछेगा बता दीजिए, बता दीजिएगा आप लोग। इस वीडियो को आप देखिए, 20 तक आपको एक वीडियो मिलेगा, ठीक है ना।
चलिए अब मारते हैं नज़र किस पर, ग्यारह पर। देखिए हम थोड़ा सा रिपोर्ट के बारे में आपको बता देते हैं। रिपोर्ट हमेशा जो होता है विद्यार्थी पास्ट टेंस में होता है, याद रखिएगा कौन सा टेंस, पास्ट टेंस में होता है। रिपोर्ट विद्यार्थी हमेशा दो चीज़ के लिए लिखा जाता है। पहला आपका एक्सीडेंट के लिए लिखा जाएगा, एक्सीडेंट के लिए। दूसरा का आपका सेमिनार के लिए लिखा जाता है, सेमिनार के लिए लिखा जाता है, ठीक है ना, याद रखिएगा। और ये लास्ट में रिपोर्ट में विद्यार्थी सबसे ऊपर में क्या होता है, हेडिंग जिसको टाइटल कहते हैं। फिर विद्यार्थी आपका मेन बॉडी होता है और लास्ट में नीचे जो विद्यार्थियों का होता है राइटर्स नेम होता है, ठीक है ना। और रिपोर्ट में सब चीज़ कर सकते हैं विद्यार्थी आप, लेकिन कभी भी रिपोर्ट में पर्सनल कमेंट जो होता है वो आपसे नहीं, आप कभी भी नहीं कर सकते हैं। तो बहुत सारा क्वेश्चन आपका बन गया विद्यार्थी। चलिए साथ में बनाते भी जाते हैं। करा कि रिपोर्ट राइटिंग, रिपोर्ट राइटिंग में narration of the event is always written in, report जो घटना के जो कथन होता है हमेशा कौन सा टेंस में होता है, तो हमेशा वो पास्ट टेंस में होता है, याद रखिएगा। फिर क्या क्या पूछ देगा विद्यार्थी कि राइटर्स नेम कहाँ होता है, तो इन द बॉटम, बॉटम में होता है विद्यार्थी। फिर आपका क्वेश्चन यहाँ पर देखिए क्या कहा है कि वी शुड, है ना, we should not include in report writing, report writing में हम लोग को शामिल नहीं करना चाहिए, तो पर्सनल कमेंट, पर्सनल कमेंट नहीं होना चाहिए विद्यार्थी, ठीक ना। चलिए उसके बाद हम आपको और क्वेश्चन इससे बहुत सारा पूछा जा सकता है। Report writing is written for, option में एक्सीडेंट, ऑप्शन में सेमिनार, ऑप्शन सी में रहेगा विद्यार्थी बोथ ए एंड बी, तो आप बोथ में मारेंगे एंड बी वाला में। चलिए एक हम बोले थे एक पढ़ने से नहीं होगा, ऐसा पढ़िए कि उस टाइप का जितना क्वेश्चन होता है सब बना लीजिए। चलिए तेरह में विद्यार्थी बताते हैं, तेरह आपका क्या कहता है, ऐसे ध्यान से सुनिएगा। तेरह में करा कि मैंने, देखिए तेरह में आपको याद देखिए दीज के बाद विद्यार्थी, दीज के बाद जो दीज के बाद डेज होता है, और कभी कभी क्या होता है दोज के बाद भी डेज होता है, दोज के बाद भी क्या होता है डेज होता है। माने डेज से पहले या तो दीज भरना है या दोज भरना है, लेकिन दीज जब आपका वी वन होगा या फिर वी फाइव होगा या कोई भी प्रेजेंट वाला मामला होगा विद्यार्थी, कोई भी, कोई भी प्रेजेंट वाला अगर मामला होगा विद्यार्थी, तो वहाँ पर आपको क्या करना है, प्रेजेंट वाला कोई मामला होगा तो दीज भर देना है, माने दीज डेज होगा। और कोई भी पास्ट वाला मामला होगा, we to वाला मामला होगा, तो वहाँ पर आपको दोज भर देना है विद्यार्थी। जैसे है अब यहाँ पर देखिए मैनी टीचर कंप्लेन, बताइए तो कंप्लेन के बारे में थोड़ा सा हम आपको बता रहे हैं। कंप्लेन बताइए तो यहाँ पर प्रेजेंट है कि पास्ट है, तो बाबू we one है, तो ठीक है कि जब we one है तो विद्यार्थी यहाँ पर क्या होगा, दीज होगा। लेकिन विद्यार्थी अभी आपको कमेंट करना है कि अगर कंप्लेन में हम ईडी लगा दिए, कंप्लेन में अगर ईडी लगा दिए तो अब दीज डेज होगा कि those days होगा, जल्दी से कमेंट करिए जा करके विद्यार्थी, ठीक है ना। या वाज वेयर होता है तो वाज या वेयर के साथ क्या हो जाएगा, तो जल्दी से जाके कमेंट कीजिए अभी तुरंत, ठीक है। चलिए चलिए यहाँ पर चौदह सवाल कह रहा है कि Ravi is not at home, Rabiya घर पर नहीं है। ही देखिए जब प्रेजेंट टेंस में आपका स्टोरी शुरू हुआ है तो सब प्रेजेंटे वाला होगा, काबिल बन के वाज मत कर दीजिएगा, चूंकि प्रेजेंट है तो ईज होगा विद्यार्थी हम, लेकिन ये वाला क्वेश्चन नहीं आएगा, क्वेश्चन वो वाला आपका परीक्षा में आएगा विद्यार्थी, कौन कि जब मैं कम, जब मैं उसके पास गया तो वो कमरे में सो रही थी, वो वाला क्वेश्चन आपसे आएगा विद्यार्थी, याद रखिएगा ना।
चलिए तो उसमें भी टू भराएगा, वो इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में जा करके देख लीजिए, वैसा बहुत सारा ग्रामर मिलेगा। चलिए विद्यार्थी, तो ये इज हो गया। अब आपको बताते हैं कौन सा सोलह, तो आप आपको बताओगे इफ, देखिए काश, इफ मैंने क्या होता है काश, ऐ काश कहीं ऐसा होता, सुने थे ना, तो कभी भी क्या होता है कि काश में एक पक्षी होता तो बनता if I were a bird, तो मैं आसमान में उड़ता तो बनता I would, ठीक है, I would fly, मतलब वेयर वाला के साथ हमेशा आपको वुड भरना है, वेयर वाला के साथ हमेशा वुड भरना है विद्यार्थी, काश वाला के साथ ना, याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ कह रहा है कि if I were you, यदि मैं तुम होता, तो कह रहा है कि आई यहाँ पर नॉट, नॉट टू do, मैं इसे नहीं करता, तो विद्यार्थी वुड भरा जाएगा। कितना आसान सा क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए सोलह कह रहा है कि choose the grammatically correct sentences for the given jumbled, jumble sentence दिया है, उथल पुथल दिया है। अगर is expected to do every man, every man शुरू में होगा, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब होगा, उसके बाद एक्सेप्ट एक्सपेक्टेड जो पैसिव वॉइस है, ठीक है, उसके बाद टू डू होगा, और उसके बाद विद्यार्थी लास्ट में his duty होगा। सब कोई को उम्मीद है का कि अपनी अपने कर्तव्य को करने के लिए, ये वाला विद्यार्थी आपको ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। इसका डिटेल आपको विद्यार्थी ऑफलाइन में और बढ़िया दिया जाएगा। सवाल नंबर सत्रह में कह रहा है विद्यार्थी कि which one of the sentence in the passive voice, passive voice में कौन है, तो कभी भी सब्जेक्ट के बाद विद्यार्थी वाज वेयर लगा करके या helping verb is am are लगा करके अगर भीतरी दिखाई देगा तो वहीं पर पैसिव वॉइस होता है, because passive में हमेशा भीतरी प्रयोग होता है। आर सेलिंग भीतरी नहीं है, गलती हो गया। विजिटेड भीतरी तो है विद्यार्थी लेकिन इज सहायक क्रिया के बाद नहीं है, गलती हो गया। द पोस्टमैन डिलीवर्स भीतरी नहीं है, गलती हो गया। द रूम वाज क्लीन, देखिए वाज के बाद विद्यार्थी भीतरी है। अरे है है कितना बढ़िया कॉन्सेप्ट सर बता दिए। Is am are was were के बाद भीतरी हो, हेल्पिंग वर्ब के बाद भीतरी हो, तो वहाँ पर विद्यार्थी आपका पैसिव वॉइस में होता है, ठीक है। इसीलिए कहते हैं विद्यार्थी ऑफलाइन में पढ़ो, ऑफलाइन में कई बार बताया तुम लोग, लेकिन तुम लोग तो बाबू हीरो में उड़ता है, अलुआ जलुआ कलुआ सलुआ सबके पास पढ़ लेगा इंग्लिश, तो कहाँ से सीखेगा बाबू। करा के the correct passive voice of, यहाँ पर the librarian gave me a book, देखिए librarian, librarian gave me a book, तो पहले होगा विद्यार्थी पहले कौन सी मी, तो मी का सब्जेक्ट क्या हो जाएगा आई। अब आई के अनुसार गेव है मैंने we to तो वाज, अब I was कहीं दिखाई दे रहा है विद्यार्थी तो वहाँ वाला सही हो जाएगा, तो कहीं I was है, हाई देखिए पहला कितना आसान सवाल है। अब यहाँ पर सवाल नंबर उन्नीस में करा है कि what were the children taught at the village school, village school में बच्चे के को क्या पढ़ाया जाता है, ग्रैंड मदर वाला में, द पोर्ट्रेट ऑफ लेडी में, तो गांव के स्कूलों में बच्चों को प्रेयर प्रार्थना पढ़ाया जाता है विद्यार्थी। साइंस उन्स गांव में नहीं होता है, ज़्यादा प्रार्थना चलता है, तू ही राम है तू रहीम है कह के बस खत्म हो गया क्लास, ठीक है ना।
उसके बाद विद्यार्थी कह रहा कि what would the author's grandmother feed the sparrows with, ठीक है, कह रहा कि ग्रैंड मदर जो थी, माँ जो थी विद्यार्थी, वो गौरैया को क्या खिलाया करती थी, तो गौरैया को ग्रेन खिलाया करती थी। लेकिन आपसे पूछ देगा कि ग्रैंड मदर जो है से गांव में स्ट्रीट डॉग को क्या खिलाया करती थी, तो स्ट्रीट डॉग को चपाती खिलाया करती थी। अच्छा, पूछ देगा कि लेखक गांव में स्कूल किसके साथ जाता था, तो ग्रैंड मदर के साथ जाता था। पूछ देगा आपसे कि लेखक टाउन में स्कूल कैसे जाता था, तो by motor bus, motor bus से जाता था। ठीक है, ये बहुत सारा क्वेश्चन आपको मिलेगा विद्यार्थी, जो हम लाइव में आपको डिस्कशन करते हैं। चलिए विद्यार्थी 20 तक बताएं हमारा पार्ट 2 मतलब बाहुबली 2 देखने के लिए ना भूलें। मिलते हैं एक नेक्स्ट एपिसोड के साथ। और सब चीज़ देखिए आप, ऐसा नहीं कि इंग्लिश में ऐसे हम पढ़ाते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ्स, हर चीज़ में विद्यार्थी आप देखिएगा तो दीवाना हो जाइएगा, दीवाना। ठीक है, देखिए एक बार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।